अभी मैं एएमसी वाइज एक साल के रिटर्न का एनालिसिस कर रहा था, तो उस एनालिसिस के दौरान कुछ चौंकाने वाले फैक्ट सामने आए। जैसे quant mutual fund के जितने सेगमेंट हैं उन, उन सेगमेंट में से सबसे कम रिटर्न 11% है और सबसे अधिक रिटर्न 30% के आसपास है, जबकि बाकी जो 15 लार्जेस्ट एएमसी है उनके सभी सेगमेंट में से जो मिनिमम रिटर्न है वो माइनस एटीन परसेंट है और मैक्सिमम रिटर्न 44% के आसपास है। यदि हम मिनिमम रिटर्न की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि quant mutual fund और बाकी जो सबसे लार्जेस्ट एएमसीज हैं उनके मिनिमम रिटर्न के बीच में ऑलमोस्ट 39% का डिफरेंस है। इसी कॉन्टेक्स्ट में हमने quant mutual fund के कुछ सेगमेंट का एनालिसिस करने की सोची और आज हमने कोशिश की है कि वो एनालिसिस करके उसके कंक्लूजन, उसके जो इन्फॉर्मेशन है, जो फैक्ट्स हैं, वो अपने व्यूअर्स या इन्वेस्टर के साथ शेयर कर सकें ताकि वो इन्फॉर्म डिसीजन ले सकें। यदि मेरा ये वीडियो आपको पसंद आए इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और यदि आप चाहते हैं कि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे और आपने अभी तक हमारा चैनल एस्ट्रॉन TaxFin सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब करें। एस्ट्रॉन TaxFin चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मेरा नाम डीएम झा है।
हमने quant mutual fund के तीन segment flexi cap, small cap और active fund की एनालिसिस करने की कोशिश की है। सबसे पहले हमने इसके बेसिक डिटेल्स के बारे में बातें की हैं। बेसिक डिटेल में जब देखते हैं तो देखते हैं ये तीनों ही fund flexi cap, small cap और active fund 7 जनवरी 2013 को स्टार्ट हुए थे। तीनों एक ही दिन स्टार्ट हुए थे, इससे तीनों का टेन्योर जो है बराबर है और इनका एयूएम एसेट अंडर मैनेजमेंट आज के दिन में 990 करोड़ Flexi Cap का, small cap का तीन हजार चौंतीस तीन हजार एक सौ चौंतीस करोड़ और active fund का तीन हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ है। और इनका जो सेगमेंट है flexi cap, as it sounds from its name, flexi cap का Flexi Cap, small cap का small cap और active fund basically it belongs to multi cap. तो Flexi Cap, small cap पता चलता है किस सेगमेंट का है। Active fund का जब तक उसका portfolio ना देखें, उसका डॉक्यूमेंट ना देखें, तब तक नहीं मालूम होता है ये मल्टी कैप से बिलोंग करता है। तीनों की लाइफ टेन्योर एक ही, एयूएम अलग अलग, सबसे अधिक एयूएम active fund का। उसके बाद बात करते हैं हम रिटर्न परफॉर्मेंस की। जब रिटर्न परफॉर्मेंस की बातें करते हैं तो देखते हैं कि एक साल में जो रिटर्न है Flexi Cap का 15.22%, small cap का 19.87% और active fund का 12.70 percent. It's very good because यदि आपको ध्यान होगा तो small cap का जो कैटेगरी रिटर्न था it is in negative return, जबकि quant small cap ने 19.87 परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। अब बात करते हैं थ्री इयर्स रिटर्न की। Flexi cap में 34.18 परसेंट, small cap में 48.78 परसेंट और active fund में 32.22 परसेंट। फ्रेंड्स, ये रिटर्न हम सामान्य अवस्था में बोलते हैं कि 10 से 15 साल का आप investment horizon रखेंगे तो 12 से 15, 17, 18 परसेंट के आसपास रिटर्न आपको mutual fund में अच्छा रिटर्न माना जाता है। जबकि यहाँ तीन साल में देख रहे हैं मैक्सिमम रिटर्न small cap का 48.78 परसेंट है। और यदि इसकी बातें करें हम पांच साल की तो Flexi cap में 17.23 percent, 23.72 percent in small cap और active fund में 19.68 परसेंट। तो रिटर्न परफॉर्मेंस के हिसाब से देखें एक साल, तीन साल, पांच साल का तीनों ही फंड ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया हुआ है। अब बात करते हैं इसके portfolio की। अब portfolio में बातें करेंगे हम टॉप फाइव स्टॉक्स की होल्डिंग। जो पांच स्टॉक्स हैं टॉप के, उसमें किसकी कितनी होल्डिंग है इसकी बातें करते हैं। तो हम देखते हैं कि Flexi cap के जो फाइव टॉप फाइव स्टॉक्स हैं उनमें इनकी होल्डिंग 32.68 परसेंट है। वहीं active fund में इट इज 27.63 परसेंट और small cap में 29.86 परसेंट। तो फ्रेंड्स, पांच ही स्टॉक में इनका सबसे कम active fund में 27.63 परसेंट होल्डिंग है। इसका मतलब यदि ये पांच स्टॉक्स यदि काफी बेहतर परफॉर्म करें तो रिटर्न काफी बेहतर, और यदि खराब परफॉर्म करें तो इसका इंपैक्ट इनके ओवरऑल रिटर्न पर कंसिडरेबल अमाउंट में होगा। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीजें जो हैं कि active fund और small cap के जो दो स्टॉक्स हैं उन दो स्टॉक्स में 7.66 परसेंट active fund का और उन्हीं दो स्टॉक में से 10.27 परसेंट small cap का, ये दोनों ही कॉमन स्टॉक हैं और ये स्टॉक हैं Punjab National Bank and IRB Developers. मैं फिर रिपीट कर दूं, Punjab National Bank and IRB Developers, ये ये दो स्टॉक इसी टॉप फाइव स्टॉक्स में से हैं। Punjab National Bank and IRB Developers का active fund में 7.66 परसेंट होल्डिंग है, जबकि small cap में इन्हीं दो स्टॉक्स का 10.27 परसेंट होल्डिंग है। अब यदि बात करते हैं फ्लेक्सी और active fund की, एक स्टॉक है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जिनका Flexi cap में अकेले 7.48 परसेंट का होल्डिंग है और active fund में 6.05 परसेंट का होल्डिंग है। और यदि हम ये कहें कि एक स्टॉक है आईटीसी, जिसका कि Flexi cap में 7.47 परसेंट होल्डिंग है, active fund में 8.76 परसेंट होल्डिंग है और small cap में 93 परसेंट होल्डिंग है। फ्रेंड्स, अब देखिए ये पूरे दो स्टॉक एक्टिव और small cap के, it is PNB and IRB Developers, उनका 17 परसेंट एटीन परसेंट के आसपास इन दो फंड मिला के करें तो होल्डिंग है।
एक stock State Bank of India around 14 percent का होल्डिंग flexi cap और active fund में फंड में है और करीब 24-25 परसेंट के आसपास एक स्टॉक है that is ITC, जो कि flexi cap, active fund और small cap तीनों को इंपैक्ट करता है। इसका परसेप्शन, इसका इंपैक्ट अगेन वही दो ही स्टॉक टोटल हैं, एक आईटीसी, एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और पीएनबी एंड आईआरबी डेवलपर्स। ये चार स्टॉक को का यदि ये परफॉर्म बेहतर करे, काफी अच्छे परफॉर्मेंस देंगे, और यदि परफॉर्म खराब करेंगे तो तीनों ही फंड का परफॉर्मेंस काफी खराब होगा। इन्फरेंस इंटरप्रिटेट आपको करना है कि इससे क्या इंटरप्रिटेशन आपका निकलता है। अब आगे बात करते हैं, यदि इसकी overlaping की बातें करें, यदि I again repeat, यदि इसकी overlaping की बातें करें इन तीन फंड्स की, तो हम देखते हैं कि 20.83% होल्डिंग है ये तीनों में कॉमन है। 20.83% होल्डिंग ये तीनों ही फ्लेक्सी, फ्लेक्सी में, small cap में और active fund में है, जबकि फ्लेक्सी और small cap में 25.48% कॉमन स्टॉक्स हैं और फ्लेक्सी और एक्टिव में 50.80 कॉमन स्टॉक हैं और स्मॉल एंड एक्टिव में it is 35.88% common stock है। ओवरलैप कर रहे हैं, मींस I again repeat, 20.83 stock सारे ऑल थ्री फंड्स में ओवरलैप कर रहे हैं, जबकि flexi and small cap में this overlapping is 25.48% of holding, flexi और एक्टिव में 50.8% ऑफ होल्डिंग। इसका मतलब यदि ये 50.80% कॉमन होल्डिंग है, overlaping होल्डिंग है, यदि ये अच्छा करेगा तो ये दोनों ही अच्छा करेगा और यदि खराब परफॉर्म करेगा तो दोनों ही खराब परफॉर्म करेगा। उसी हिसाब से स्मॉल एंड एक्टिव में इट इज 35.88%। इसको हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। मान लीजिए आपने quant small, quant flexi, quant active fund में सौ सौ रुपए के एसआईपी की है, तो उस तीन सौ रुपए में से बासठ रुपए उनचास पैसे का investment जो आपका है एक कॉमन स्टॉक में है। यदि आपने क्वांट स्मॉल और क्वांट फ्लेक्सी में सौ सौ रुपए की एसआईपी की है तो उसमें से पचास रुपए छियानवे पैसे आपके कॉमन स्टॉक्स में ही investment हुआ है आपका। यदि आपने स्मॉल, क्वांट स्मॉल और क्वांट एक्टिव में सौ सौ रुपए की एसआईपी की है तो उस, उस दो सौ रुपये में से इकहत्तर रुपये छिहत्तर पैसे आपका कॉमन स्टॉक में ही इन्वेस्ट हो रहा है। और यदि आपने क्वांट फ्लेक्सी और क्वांट एक्टिव में सौ सौ रुपये का एसआईपी किया हुआ है तो हर महीने आपको एक सौ एक रुपये छिहत्तर पैसे कॉमन स्टॉक में ही इन्वेस्ट हो रहे हैं।
अब ये देखें कि कॉमन स्टॉक में इन्वेस्ट होने का इंपैक्ट क्या है। फॉर एग्जाम्पल आपने दो सौ रुपये, सौ रुपये क्वांट फ्लेक्सी में, सौ रुपये क्वांट एक्टिव में दिया और ये दो स्टॉक में मान लीजिए एक सौ एक रुपये छिहत्तर पैसे, stock number of stock may be different, it is common only. एक सौ एक रुपये छिहत्तर पैसे आपने एक पर्टिकुलर दो चार पांच स्टॉक्स में लगा दी। यदि ये स्टॉक्स अच्छे परफॉर्म करेंगे तो ये दोनों ही फंड अच्छा होगा, और यदि ये खराब परफॉर्म करेंगे तो बाकी जो निन्यानवे रुपये अंठानवे रुपये और कहीं लगे हुए हैं उसके परफॉर्मेंस से डिपेंड करेगा। But there is every possibility यदि ये इतना जिस, अ, स्टॉक में ये पैसे लगे हुए हैं वो खराब परफॉर्म करेंगे तो आपका दोनों ही फंड का परफॉर्मेंस खराब होगा। उसी हिसाब से यदि आपने quant small, quant flexi, quant active में सौ सौ रुपए के एसआईपी किया तो बासठ रुपए उनचास पैसे के परफॉर्मेंस जिस स्टॉक में हुआ है उसके परफॉर्मेंस पर डिपेंड करता है कि इन तीनों फंड का परफॉर्मेंस कैसा होगा, या उस पर डिपेंड नहीं करता है तो इसका परफॉर्मेंस ये इंपैक्ट करेगा considerably to all these three segments. Now the time to conclude. हम फाइनेंस के एरिना में एक कॉमन थॉट है कि not to put all eggs in one basket. हम यहां देखते हैं यदि हम फ्लेक्सी और एक्टिव की बात करें तो 50% एग्स जो है हमने एक ही बास्केट में रखा हुआ है। हम यदि स्मॉल और एक्टिव की बातें करते हैं तो ऑलमोस्ट 35-36% एक ही बास्केट में रखा हुआ है। यदि हम तीनों फंड की बातें करते हैं तो ऑलमोस्ट 25% के आसपास एक ही बास्केट में रखा हुआ है। एक ही बास्केट में एग्स रखने का मतलब यदि एक एग सड़ेगा तो सारे को खराब होगा। इसका मतलब यदि ये अच्छा परफॉर्म करेगा तो सारे अच्छे होंगे, खराब परफॉर्म होगा तो सारे खराब परफॉर्म करेंगे। नाउ हम portfolio में डिफरेंट सेगमेंट्स में इन्वेस्टमेंट्स डिफरेंट सेगमेंट्स इसलिए रखते हैं कि हमारा रिस्क diversification हो। बट here यदि आपने क्वांट स्मॉल में, क्वांट फ्लेक्सी में, क्वांट एक्टिव में तीनों में रखा, हालांकि तीनों डिफरेंट सेगमेंट्स के फंड्स हैं, तो यहां हम देखते हैं कि diversification काफी लेस है, मतलब रिस्क डाइवर्सिफाई हो तो रहा है लेकिन काफी कम हो रहा है। और यदि रिस्क diversification कम होगा इसका मतलब there is less protection to probable loss. Now इस परिस्थिति में निर्णय आपका कि आपको क्या करना चाहिए, बिकॉज मैं हमेशा कहा करता हूं कि रिस्क परसेप्शन डिफरेंट इन्वेस्टर्स का, हर इन्वेस्टर्स का अलग-अलग होता है, इसलिए निर्णय इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स को अपने एनालिसिस के बेसिस पे, अपने परसेप्शन के बेसिस पे लेना होता है, इसलिए निर्णय आपका।
ये वीडियो समाप्त होने के पहले मैं कुछ इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज करना चाहूँगा। मैं कोई mutual fund सलाहकार नहीं हूँ, न ही मैं कोई वादा करता हूँ कि हमारे द्वारा बताए गए सुझावों, सुझावों को फॉलो करने पर आप रातों रात लाखपति बन जाएंगे।
या करोड़पति बन जाएंगे या आपकी, आपका धन, आपका पैसा दो सालों में दुगना हो जाएगा। हाँ, इतनी संभावनाएं जरूर हैं कि यदि इन सुझावों को फॉलो करेंगे तो जो भी पैसे आप इन्वेस्ट करेंगे उसमें अच्छे रिटर्न होने की पूरी संभावना है। Thank you.